देखे पहली बात तो मैं इस पश्ट करना चाहूँगा एडवाईजरी शर्द दरूए लेकिन यह हमारी एक तरह से आच्रण नियामावली का अंग है और इस इस पॉलिसी डिसिजिजिन बेस्ट आन जो समय समय पे Ministry of Information Technology द्वारा, राय सरकार द्वारा, हमारे पुलिस मुख्याले द्वारा, ग्रह मंत्राले भारत सरकार द्वारा, सोशल मीडिया के प्रयोग को लेके समय समय पे सरकारी सेवकोह के लिए गाइडलाइन शुक की गई है और हम लोगों ने पाया था कि कुछ समय से हमारे कई करमचारी या तो जानकारी के अभाव में या फिर जानमूच के इंडिसिप्लिन शो करते हुए इस प्रकार के मतलब जो गाइडलाइन पहले से थी उनका उलंगन कर रहे थे और सोशल मीड कर्दी पर पुलिस की वर्दी पहन के या तो अपनी निजी क्रिया करापों का प्रचार प्रसार कर रहे थे या उसका मतलब इस तरह से मतलब सोशल मीडिया का शरकारी समय में गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे थे जिससे कि कि overall विभाग में भी अनुशासन प्रभावित हो रहा था और पॉब्लिक में भी उसका गलत मैंसे जा रहा था कि हम पुलिस के अधिकारी या करंचारी वर्दी का एक तरह से रोब दिखाते हुए सोशल मीडिया पे अपनी मतलब इमेज बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसी क है जो भार सरकार की और रह सरकार की इस बारे में गाइडलाइन्स थी उनको भी देखा हमारे अपने सीनियर ऑफसर के साथ भी हमने विचार में मश किया और उसके बाद हमने ये एक अपडेटिड कॉम्प्रेहेंसिव सोशल मीडिया पॉलिस इसका जिसका कि नाम आचरण निहमावली के तहत हमने इसको जारी किया है तो इसका कोई भी अगर वाइलेशन करता है तो उसके खिलाफ हमारे जो कंड़क्ट रूल्स हैं पुलिस के डिसिप्लिन जो रूल्स है उसके तहत इसमें कारवाई की जाएगी और मैं इसमें ये भी स्प्रेश करना चा उसमें समय पे हमारे अनुर्बल सुप्रीम कोट में भी जिसके बारे में करी सारे जज्ज्मेंट्स दिये हैं वो स्राइट तू प्राइवसी को भी पुलिस अपने सभी क्रिया कालापों में अफोल्ड करें तो इस उधारर के तोर पर यदि सरकारी काम के दौरान वो कोई भी विडियो बनाते हैं और उसका कोई भी अगर वो अप्लोड करते हैं तो उसमें भी जो सेटिजन हैं हमारे उनकी प्राइवसी का ख्याल रखा जाए भीना उनकी परमीशन के इस तरीकी की कोई भी चीज अप्लोड ना की जाए ठीक है कोई वैसे कोई लॉन ओर या पबल अब उत्राखंड की खबरे आपको मिलेंगी वाट्स अप पर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये लिंक से अभी जोईन करें और अपने उत्राखंड वाले ग्रुप पर पाएं उत्राखंड की हर खबर